अस्सलाम वालेकुम क्लास, ये हमारे पास एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, practice Question है Journal Entries का, और हम लोग इसको देखेंगे कि किस तरह से इसको, इसकी Journal Entries जो है हम लोगों ने रिकॉर्ड करनी है। यहाँ हमारे पास क्वेश्चन है, Mister A open business on August first, first अगस्त को कोई बिजनेस जो है वो ओपन कर रहे हैं। On August thirty, thirty first अगस्त को उनके पास ये, ये बैलेंस शीट, उनका जो है वो बैलेंस शीट ये शो कर रही है कि उनके पास कैश जो है वो है नाइन थाउजेंड, ठीक हो गया। उसके बाद उनके पास अकाउंट रिसीवेबल जो है वो उनके पास पड़े हुए हैं सेवनटीन हंड्रेड, और सप्लाईज जो हैं उनके पास सिक्स हंड्रेड पड़ी हुई हैं, ऑफिस इक्विपमेंट जो हैं वो सिक्स थाउजेंड पड़ी हुई हैं, और अकाउंट दूसरी साइड पे अकाउंट पेएबल हो गया, वो उनके पास जो हैं वो हैं थर्टी सिक्स हंड्रेड अमाउंट से अकाउंट पेएबल, ठीक हो गया। और कैपिटल है उनके पास पड़ा हुआ थर्टीन सेवन हंड्रेड से। तो ये जो है डेबिट और क्रेडिट जो है वो इक्विवेलेंट हैं किस अमाउंट से, सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से, दोनों जो है वो capital at the end of this month thirty first अगस्त को जो है वो हमारा डेबिट और क्रेडिट इक्वल शो कर रहा है। अब नेक्स्ट वो कहता है कि during September the following transaction occur. Next month में जो है वो ये ट्रांजैक्शन थर्टी फर्स्ट अगस्त तक ये बैलेंस शो कर रही है उनकी बैलेंस शीट, ठीक है। थर्टी फर्स्ट अगस्त से के बाद जो है वो सितंबर के में जो है ये ट्रांजैक्शन अकर हुई हैं और इन ट्रांजैक्शन को है हम लोगों ने रिकॉर्ड करना है। देखते हैं किस तरह जाएगा, इसका रिकॉर्डिंग किस तरह से होगी। फर्स्ट ट्रांजैक्शन है कि paid twenty nine hundred dollar cash on account payable. वो कहते हैं कैश पे किया है जो हमारे पास अकाउंट पेएबल था, हम लोगों ने कोई अमाउंट कोई चीज़ें परचेज़ की थी ऑन अकाउंट पे और हमने जो है हम आ, हमने पे करना है उनका, हमने कैश पे किया है उनको ट्वेंटी नाइन हंड्रेड डॉलर। तो हमारे पास एक तो इफेक्ट कैश पे जाएगा कि कैश हमने पे किया है तो कैश हमारा डिक्रीज़ हो रहा है, और जब हमारा ऐसे डिक्रीज़ होता है तो हम उसको करते हैं क्रेडिट, ठीक हो गया। दूसरा इफेक्ट हमारा किसके ऊपर जाएगा कि हमारी लायबिलिटी जो है जो कि पहले ट्वेंटी नाइन हंड्रेड थी अब हमने पे कर दी है तो हमारी लायबिलिटी कम हो गई है। जब हमारी लायबिलिटी डिक्रीज़ होती है तो हम उसको डेबिट करते हैं, ठीक हो गया। तो ये हमारे पास आ जाएगा अकाउंट पेएबल डेबिट, डेबिट हो जाएगा ट्वेंटी नाइन हंड्रेड डॉलर से, ठीक हो गया, और टू कैश क्रेडिट हो जाएगा ट्वेंटी नाइन हंड्रेड डॉलर से। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास एंट्री है collected thirteen hundred of account receivable.
हम लोगों ने कोई चीज़ें सेल की थी, ठीक है, इस ऑर्गेनाइजेशन ने, मिस्टर ए जो कंपनी है, जो बिजनेस है, उन्होंने कोई चीज़ें सेल की थी और उन्होंने अकाउंट रिसीवेबल, उन्होंने कोई अमाउंट जो है वो रिसीव करनी थी। अब वो कह रहे हैं कि अकाउंट रिसीवेबल उनको रिसीव हो चुके हैं 1300 से, तो मतलब कैश हमारे पास रिसीव हो चुका है, ठीक है। तो कैश क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा 1300 से, और हमारे अकाउंट रिसीवेबल जो कि 1300 थे पहले, अब वो कम हो गए हैं। तो जब हमारे अकाउंट रिसीवेबल जो कि हमारे एसेट हैं, जब वो डिक्रीज़ होते हैं तो हम लोग, हमें पता है हमारे टेबल से, जब हमारे एसेट डिक्रीज़ होते हैं तो हम लोग उसको क्रेडिट करते हैं। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे अकाउंट रिसीवेबल को 1300 से। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास purchased additional office equipment for 2100। Office equipment कोई परचेज की है उन्होंने, ठीक है, 2100 की। हमें पता है ऑफिस इक्विपमेंट हमारे एसेट हैं, हम लोग इसको जो है वो डेबिट करेंगे। हमारे पास ऑफिस इक्विपमेंट आ रही हैं 2100 की, ठीक है। फिर वो कह रहे हैं कि a paying 800 in cash, cash उसने 800 पे किया है तो कैश हमारा डिक्रीज हुआ है, तो टू कैश 800, ओके। फिर वो कहता है and the balance on account, जो रिमेनिंग बैलेंस रह गया है, मतलब 2100 की हम लोगों ने ऑफिस इक्विपमेंट परचेज की थी और 800 हम लोग पे कर चुके हैं, बाकी के जितने पैसे हैं हमारे पास 1300, वो हमारा, हमारे पास जाते हैं हमारी लायबिलिटी में, ठीक हो गया। तो हमारा, हमने जो है वो अकाउंट पेएबल में जाएंगे, हमने पेमेंट अभी करनी है, ठीक हो गया। तो ये हम कर देंगे 1300 अकाउंट पेएबल, मतलब हमने ऑफिस इक्विपमेंट परचेज की है 2100 की, ठीक हो गया, और उसमें से 800 कैश हम लोगों ने पेमेंट कर दी है और अकाउंट पेएबल बाकी की 1300 हमारी अभी लायबिलिटी है, हम अभी हम लोगों ने उसको पे करना है। तो हमारी जब लायबिलिटी इंक्रीज़ होती है 1300 से तो हम उसको, उसको क्रेडिट करेंगे। दूसरे तरफ हमारा कैश जो है वो हमने पेमेंट कर दी है कैश की 800 की, तो हमारा एसेट जो है वो डिक्रीज़ हुआ है तो क्रेडिट करेंगे, ठीक है। और दूसरी तरफ से ऑफिस इक्विपमेंट हमारे पास आ गई हैं तो ऑफिस इक्विपमेंट हमारी इंक्रीज़ होंगी तो इसको हम डेबिट कर देंगे। अच्छा जी, नेक्स्ट एंट्री है हमारे पास earned revenue of 8000 of earned revenue, revenue earned किया है उन्होंने, ठीक है, 8000। तो जब हमारा रेवेन्यू इंक्रीज़ होता है तो हम लोग उसको क्या करते हैं, रेवेन्यू जब हमारा इंक्रीज़ होगा तो हम उसको क्रेडिट करेंगे, ठीक हो गया। Of which 2500 is collected, 2500 उन्होंने कैश में कलेक्ट कर लिए हैं, ठीक है, उन्होंने कोई सर्विसेज पे की हैं, ठीक है, या कोई उनको इनकम जनरेट हुई है 8,000 की, ठीक है। 2500 जिसमें से उन्होंने कैश रिसीव कर लिया है और बाकी का जो बैलेंस है वो उन्होंने रिसीव करना है आफ्टर, इन अक्टूबर, अक्टूबर तक जो है वो ड्यू है। तो हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास है रेवेन्यू, सॉरी कैश हमारे पास हम लोगों ने कितना रिसीव कर लिया हम लोग देख रहे हैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। जब हमारे पास कैश इंक्रीज होता है तो हम लोग उसको डेबिट करते हैं, हमारा एसेट है। दूसरी तरफ बाकी हमने अमाउंट जो है वो रिसीव करनी है, हमारी अकाउंट रिसीवेबल में आएगी, अभी हम लोगों ने रिसीव करनी है इन अक्टूबर, ठीक है। और हमारे पास रेवेन्यू जो है वो जब इंक्रीज होते हैं तो हम लोग इसको क्रेडिट करते हैं हमारे पास एट थाउजेंड अमाउंट से, ओके। और हमारे अकाउंट रिसीवेबल कैश हमारा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रिसीव हो गया है, एट थाउजेंड का हम लोगों का रेवेन्यू अर्न हुआ था और बाकी अमाउंट जो है वो हमारे पास सिक्सटी फाइव हंड्रेड हमारी अकाउंट रिसीवेबल है जो कि हम लोगों ने इन फ्यूचर रिसीव करनी है, अक्टूबर में हम लोग जो है वो उसको रिसीव करेंगे। नेक्स्ट एंट्री है withdraw one thousand cash for personal use. Personal use के लिए जो है वो कैश विड्रा कर रहा है ऑनर। तो जब हमारा पर्सनल यूज़ के लिए हम लोग पहले भी एंट्री कर चुके हैं, आ, हमारी होती हैं ड्राइंग्स जो हम लोग विड्रा करते हैं, तो ड्राइंग्स हमारे पास आ जाएंगी, इंक्रीज हो रही हैं, ड्राइंग्स हमारे पास डेबिट हो जाएंगी वन थाउजेंड से और हमारा कैश जो है वो डिक्रीज़ हो रहा है हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अकाउंट में, तो कैश डिक्रीज़ होता है, जब एसेट डिक्रीज़ होता है तो हम उसको क्रेडिट कर देते हैं। नेक्स्ट एंट्री आ जाती है हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास ड्राइंग डेबिट थाउजेंड से और कैश क्रेडिट थाउजेंड से। नेक्स्ट एंट्री हमारे पास आ जाती है पेड सैलरीज सेवनटीन हंड्रेड, सैलरीज पे की हैं सेवनटीन हंड्रेड की, एक्सपेंस हुआ है हमारा। Rent for September nine hundred, rent पे किया नाइन हंड्रेड का, एंड एडवर्टीजिंग एक्सपेंस थ्री हंड्रेड और थ्री हंड्रेड जो है वो एडवर्टीजिंग एक्सपेंस किए हैं। अब उन्होंने एक ही ट्रांजेक्शन में बताया हुआ है सारा, तो हम लोग भी ऐसे ही इसको कर लेंगे। सैलरीज एक्सपेंस डेबिट हो जाएगा हमारा कितनी अमाउंट से, सेवनटीन हंड्रेड। उसके बाद रेंट एक्सपेंस बता रहे हैं, ठीक है, रेंट एक्सपेंस है हमारे पास नाइन हंड्रेड, तो हम लोग करेंगे नाइन हंड्रेड से हमारा एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है। Salaries expense seventeen hundred, rent expense debit nine hundred और एडवर्टीजिंग एक्सपेंस कितनी अमाउंट से, थ्री हंड्रेड से। ये हमारा जो है एक्सपेंसेस है तीनों, ये डेबिट हो गए हैं, ठीक है। और कैश हम लोगों ने पे किया है, तो कैश हमारा इन तीनों को हम लोग ऐड करेंगे तो ये हमारा बन जाएगा सेवनटीन और three hundred two thousand nine hundred, twenty nine hundred जो है वो हम लोगों ने कैश पे किया है। और हमारा एसेट जो है वो डिक्रीज़ हुआ है तो हम उसको क्रेडिट कर देंगे। और ये सैलरी एक्सपेंस हो गया सेवनटीन हंड्रेड, रेंट एक्सपेंस हो गया नाइन हंड्रेड और एडवर्टीजिंग एक्सपेंस हो गया थ्री हंड्रेड, तो ये हम लोग जो है वो पे कर चुके हैं। नेक्स्ट आ जाती है हमारे पास entry incurred utility expenses for month on account one seventy. वो कहते हैं यूटिलिटी एक्सपेंसेस हैं लेकिन हमारे पास जो है इनकर्ड हो चुके हैं, हमने एक्सपेंसेस इनकर्ड हो चुके हैं लेकिन अभी हमने उसकी पेमेंट नहीं की है, हमारे ऊपर लायबिलिटी है, ठीक हो गया। तो यूटिलिटी एक्सपेंसेस एक तो हमारा एक्सपेंस है, यूटिलिटीज़ एक्सपेंसेस डेबिट हो जाएगा हमारा वन सेवेंटी अमाउंट से, ठीक हो गया। और हमारा अकाउंट पेएबल यानी कि हमारी लायबिलिटी, और जब हमारी लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो हम उसको क्रेडिट करते हैं वन सेवेंटी रुपी डॉलर्स के साथ हम उसको क्रेडिट कर देंगे। लास्ट एंट्री हमारे पास receive ten thousand from capital bank money borrowed on a note payable. वो कहते हैं कि रिसीव उसने उसे अपने बिजनेस को इन्हांस करने के लिए मनी की ज़रूरत थी, तो उसने जो है वो टेन थाउजेंड डॉलर का कैपिटल बैंक जो है, बैंक का नेम लिखा हुआ है, कैपिटल बैंक से उसने टेन थाउजेंड डॉलर जो है वो लोन लिया है, बोरो की है मनी, ठीक है, और हमारे जो है वो नोट पेएबल उन्होंने जो है वो साइन कर दिया है, ठीक है। तो एक तरफ हमारा जो है वो कैश रिसीव हो रहा है, ठीक है, तो कैश रिसीव हो रहा है कितना हमारा टेन थाउजेंड डॉलर, और दूसरी तरफ हमारा नोट पेएबल, हमारी लायबिलिटी बढ़ गई है क्योंकि हमने ये अमाउंट जो है वो पे करनी है in the form of note payable. तो नोट पेएबल हमारी लायबिलिटी है, और जब लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो हम लोग उसको टेन थाउजेंड जो है वो, जब हमारी लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो हम लोग जो है वो उसको क्रेडिट करते हैं, ठीक है। तो हमने कैश को डेबिट किया, टेन थाउजेंड हमारा एसेट था, इंक्रीज हुआ, डेबिट हो गया, और लायबिलिटी जो है वो नोट पेएबल हमारी लायबिलिटी है, लायबिलिटी जब इंक्रीज होती है तो हम लोग उसको क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। हम लोग ने टेन थाउजेंड अमाउंट से उसको क्रेडिट कर दिया। ये था हमारा क्वेश्चन, सारी ट्रांजेक्शन कंप्लीट। नेक्स्ट जो है वो हम लोग नेक्स्ट फर्दर देखेंगे। ओके जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।